हेलो दोस्तों, I am Krishna. आज एक नई वीडियो के साथ। आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों Crank shaft. आज हम आपको Crank shaft के विषय में बताएंगे। तो दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। Crank shaft. आज हम Crank shaft के definition, parts name, diagram, material, construction, working, types and इसके function के विषय में आज हम जानेंगे। Crank shaft ki defination. Crank shaft power transmission system का एक इम्पोर्टेंट पार्ट्स होता है। यह connecting rod के माध्यम से पिस्टन के रेसिप्रोकेटिंग मोशन को रोटरी मोशन में कन्वर्ट करता है। Crank shaft का parts name, इसमें कौन-कौन से पार्ट्स लगे होते हैं। First crank pin, main journals, crank web, counter weight, thrust washer, oil passage and oil seal, flywheel mounting flange. Crank shaft का construction, इसकी बनावट क्या है। Crank shaft power transmission system का एक इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। यह connecting rod के माध्यम से पिस्टन के रेसिप्रोकेटिंग मोशन को रोटी, रोटरी मोशन में कन्वर्ट करता है। Crank shaft में crank pin, crank web, main journals जिसे हम मेन बेयरिंग भी बोलते हैं, balancing weight, flywheel mounting flange, keyway आदि होते हैं। Crank shaft में लुब्रिकेशन के लिए ऑयल पैसेज भी दिए जाते हैं। connecting rod का बिग एंड Crank shaft में क्रैंक पिन से जुड़ा होता है। Crank shaft में मेन बियरिंग कंसिस्ट की जाती है या फिट की जाती है, जिसे हम मेन जर्नल भी कहते हैं। Crank shaft को बैलेंस करने के लिए Crank shaft में बैलेंसिंग काउंटर वेट दिया जाता है, जो कि क्रैंक वेब में माउंटेड रहता है, जिसे Crank shaft बैलेंसेड रहता है। Crank shaft में लुब्रिकेशन के लिए ऑयल पैसेज और ऑयल होल दिए होते हैं। इन ऑयल होल में ऑयल का फ्लो, लुब्रिकेशन और ऑयल डिस्ट्रीब्यूशन सिलेंडर ब्लॉक के ऑयल गैलरी के माध्यम से होता है। वन स्ट्रोक साइकिल के दौरान crank shaft and crank pin और connecting rod के बीच का डिस्टेंस पिस्टन डिस्प्लेसमेंट का आधा होता है या हाफ होता है। Crank shaft का एक पूरा चक्कर पिस्टन के दो स्ट्रोक के बाद बनता है।
कहने का तात्पर्य यह है दोस्तों, जब पिस्टन 360 डिग्री घूमता है तब Crank shaft 180 डिग्री घूमता है, और जब पिस्टन 720 डिग्री घूम जाता है तब Crank shaft का एक पूरा चक्कर 360 डिग्री का होता है। Crank shaft को फोर्जिंग या कास्टिंग मेथड से बनाया जाता है। इसको working हेतु सूटेबल बनाने के लिए इसमें मशीनिंग की जाती है। इसका फोर्जिंग टेम्परेचर नॉर्मली 1950 डिग्री से 2250 डिग्री तक होता है। पिस्टन के पावर स्ट्रोक के दौरान जो वाइब्रेशन या थ्रस्ट उत्पन्न होता है Crank shaft में, उस डिस्टॉर्शन को सहने के लिए Crank shaft को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया जाता है, हार्ड material से बनाया जाता है। Crank shaft के लॉन्ग लाइफ के लिए Crank shaft को high fatigue strength and high wear resistance होना चाहिए। Crank shaft की working. Crank shaft power transmission system का इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। जब इंजन में पेट्रोल, डीजल एंड एयर का मिक्सचर सिलेंडर के कंबस्चन चैम्बर में भेजा जाता है तो कंप्रेशन स्ट्रोक में फ्यूल के कंप्रेस्ड होने के बाद पावर स्ट्रोक में जब पेट्रोल इंजन में Spark plug के द्वारा स्पार्किंग की जाती है तो उस दौरान फ्यूल का दहन होता है और पिस्टन एक्सपांड होता है। पिस्टन में एक्सपेंशन होने से पिस्टन सिलेंडर के डाउन पोर्शन की ओर धकेलता है या पुश होता है। जैसा कि पिस्टन connecting rod के स्मॉल एंड से और Crank shaft connecting rod के बिग एंड से कनेक्ट होता है, तो पिस्टन जैसे ही नीचे पुश होता है या धकेलता है तो पिस्टन का रेसिप्रोकेटिंग मोशन connecting rod के माध्यम से Crank shaft के रोटरी मोशन में बदल जाता है और Crank shaft रोटेट करने लगता है। जैसा कि दोस्तों, Crank shaft engine का हाई मूविंग parts होता है। हाई मूविंग parts होने के कारण इसमें हीट एनर्जी जनरेट होने लगती है, जिससे Crank shaft में फ्रिक्शन जनरेट हो जाता है। फ्रिक्शन के जनरेट होने से Crank shaft एंड उसमें अटैच connecting rod भी ख़राब होने लगते हैं, यानी डैमेज होने लगते हैं। दोस्तों, connecting rod and crank shaft and engine के जो मेन parts होते हैं ये बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं, इसलिए इनके लॉसेस को रोकने के लिए इसमें लुब्रिकेशन किया जाता है। इस लुब्रिकेशन के लिए शाफ्ट में ऑयल पैसेज और ऑयल होल दिए जाते हैं, जिससे यह ऑयल होल Crank shaft के मेन बीयरिंग से होते हुए connecting rod के मेन जनरल में जाता है। ऑयल का फ्लो Crank shaft के मेन बीयरिंग से होते हुए connecting rod के मेन बीयरिंग के सभी भागों में बराबर मात्रा में वितरित हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है, जिससे Crank shaft और connecting rod के मध्य फ्रिक्शन कम जनरेट होता है, जिससे पार्ट्स जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। Crank shaft का रियर पोर्शन फ्लाई व्हील से कनेक्टेड होता है। Crank shaft के रोटरी मोशन की जो एक्स्ट्रा पावर होती है वह फ्लाई व्हील एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे इस पावर को फ्लाई व्हील आवश्यकता पड़ने पर पुनः Crank shaft के माध्यम से इंजन को प्रदान या पावर ट्रांसफ़र करता है। Crank shaft का फ्रंट पोर्शन वाइब्रेशन डंपर से कनेक्ट होता है, जो कि Crank shaft के वाइब्रेशन या थ्रस्ट को कंट्रोल करता है। Crank shaft का function. Crank shaft के फ्रंट में गियर या sprocket, vibration damper, fan belt, drive pulley लगे होते हैं। गियर या स्प्रोकेट Crank shaft को चलाते हैं। Second, damper vibration torsional vibration को कंट्रोल करती है या उत्पन्न होने से रोकती है। Third number, fan belt drive pulley engine pump, water pump एवं जनरेटर को चलाने में मदद करती है। फोर्थ नंबर, Crank shaft का रियर साइड में फ्लाई व्हील लगी होती है, जो Crank shaft को एक कांस्टेंट स्पीड में रोटेट करती है। यह फ्लाई व्हील पावर स्टोर करने में भी काम में आती है। Crank shaft के types. Crank shaft छह प्रकार के होते हैं। Single piece crank shaft, build up crank shaft, semi build crank shaft, forged crank shaft, welded crank shaft, cast crank shaft and billet crank shaft होते हैं। लेकिन usually two types of crank shaft होते हैं। दो प्रकार के क्रैंक Crank shaft होते हैं। पहला होता है single piece crank shaft and दूसरा होता है build piece crank shaft, built up crank shaft. First, single piece crank shaft. Single piece crank shaft एक ही पीस और भाग में बना होता है। सिंगल पीस Crank shaft का यूज मल्टी सिलेंडर में किया जाता है। यह crank shaft firing stress and cylindrical stress को सहने में कैपेबल होता है। इसमें यूज होने वाला connecting rod दो पीस में बना होता है।
सेकंड आता है built or multi piece crank shaft. Multi या ब्यूल्ट Crank shaft कई मल्टी पार्ट्स से मिलकर बना होता है, जैसे इसमें crank pin, crank web, main general आदि अलग अलग टुकड़ों को फोर्जिंग या कास्टिंग मेथड से बनाया जाता है। ब्यूल्ट Crank shaft का यूज सिंगल सिलेंडर में किया जाता है। इसमें यूज होने वाला connecting rod एक ही पीस से मिलकर बना होता है। Crank shaft का material, यह किस material से मिलकर बना होता है? Crank shaft को फोर्जिंग या कास्टिंग मेथड से बनाया जाता है। यह cast iron, nickel, chromium, carbon, manganese, sulphur, steel, aluminium alloy आदि material का बना होता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें।